असलाम अलेकुम एक और नई वीडियो के साथ मैं हूँ सही है नसीम अकरम और आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल नसीम अलेक्ट्रिक दोस्तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कॉंटरमीटर के बारे में जो टैंस कंपनी का कॉंटरमीटर है और सब जो है इनमें आप ले सकते हैं और जरूरत के मताबग जो है इस्तमाल कर सकते हैं इनमें तीन और चार जो पॉइंट है वो इसकी स्प्लाई का है और इसका एक और दो जो पॉइंट है वो स्विचिंग के लिए काम करता है कि जैसे ही हम इन दोनों जो पॉइंट है इनको supply देंगे तो एक दफ़ा supply देने से ये जो counter meter है एक digit show करेगा और जैसे जैसे हम इसको जितनी दफ़ा supply जो है वो on off करते जाएंगे तो इतने ही digit ये जो है display meter पर count करेगा ये counter meter जो है कैसे काम करेगा इसको मैं आपको इसकी जो wiring है वो करके तो आपको और इसकी back side पर ये जो jack लगा था इसको मैंने उतार लिये और jack जो है इस पर मैंने जो wiring है इसकी वो कुछ इस तरह की है के neutral wire जो है और phase तीन और चार जो point है उनके लगा दिये और जो हमारी neutral wire है यहां से मैंने एक wire निकाल के जो दो number है इसके साथ यह on हो जाएगा लेकिन यह digit उस वकट तक show नहीं करेगा जब तक हम यह जो एक और दो number point है इन पर supply ना दे तो एक दफ़ा supply देने से यह जो counter है वो एक दफ़ा count करेगा और जितनी दफ़ा हम इनको supply और on off करके देते जाएंगे तो यह जो counter meter है यह काम करता जाएगा तो phase जो है phase से एक wire मैंने निकाल ली है और दूसरी wire जो है वो मैंने निकाल ली है एक number point से तो होगा कुछ इस तरह के noodle जो है इसको मैंने यहां से दे दी है और phase यहां से निकाल कर जैसे ही मैं इसके साथ short करूँगा तो यह उतनी दफ़ा जो है वो count करता जाएगा तो इस jack जो है इसको मैं लगाता हूँ counter के साथ और counter को जो है लगाने के बाद इसकी मैं supply जो है वो own करता हूँ और आप देख सकते हैं कि यह counter meter जो है वो own हो गया इसको मैं reset करके तो यह वाली जो wire दूसरी जो मैंने निकाली थी जैसे ही मैं इसको इसके साथ short करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह digit show करते है और जितनी दफ़ा मैं इसको short करते जाऊँगा यह उतनी दफ़ा जो है वो count करता जाएगा digit जो है आगे बढ़ाता जाएगा तो दोस्तों आपने देखा कि जो हमारा counter meter है JDM 11 इसको operate करना कितना असान है और यह काम इसी का तरह करता है कि पहले जो इसके point है वो supply के हैं और दूसरे जो और दूसरे जो point है वो switching के हैं कि जैसे ही हम इसको wire जो है वो touch करते जाते है तो यह वाला हमारा counter meter है यह sense करता जाते है तो दोस्तों आपने देखा कि JDM 11 6 है जो है इसको operate करना कितना असान है और अमीद करता हूँ कि आप जो JDM 11 है इसको operate करना सीखे होंगे इसे मेरी जो पिछली वीडियो थी उसमें मैंने बताया था JDM 15 के बारे में अगर वो आप देखना चाहते है कि कैसे हम JDM 15 को operate करते है तो उसके लिए link जो है वो मैं description में दे दूँगा वीडियो का उमीद है कि दोस्तों आपको आज की मेरी वीडियो जो है वो पसंद आई होगी और आप जो JDM 11 है वो operate करना सीखे होंगे अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को like कर दे चैनल को subscribe कर दे ताके मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आपको उसानी के साथ मिल सके